आज हम लोग Gorakhpur के अंदर हैं। Gorakhpur yogi adityanath का जहां से राजनीतिक सफ़र शुरू हुआ। आइए यहाँ की जनता से हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि ये लोग yogi adityanath को सपोर्ट करेंगे इस बार 2022 में कि नहीं करेंगे, या फिर ये akhilesh yadav के बारे में क्या कुछ सोचते हैं। आइए Gorakhpur की जनता से ही बातचीत की शुरुआत करते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं पी के मल जी, क्या है Gorakhpur जनता की मूड?
आज हमारे परम पूज्य yogi adityanath जी महाराज हैं, वो सभी लोगों के और इस क्षेत्र की जनता के आस्था के प्रतीक हैं।
हम्म। हम्म।
उनके दुख दर्द के वो हरण करने वाले हैं। कोई भी छोटी सी समस्या होती है या बड़ी समस्या, हर व्यक्ति अपनी समस्या लेके गोरखनाथ मंदिर पहुंचता था पूर्व में, जब महाराज जी मुख्यमंत्री नहीं थे, और अपनी समस्या का समाधान वहां से वो पाता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि ये गोरखनाथ मंदिर अपने आप में एक आस्था का केंद्र है, तो बहुत सारे लोग तो भगवान से भी अपनी समस्या का निराकरण मांगते थे, लेकिन जब श्री गोरक्षपीठाधीश्वर का राजनीति में पदार्पण हुआ तो उस समय एक राजनीति की नई परिभाषा हुई।
हम्म। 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 जी।
हर व्यक्ति को, पीड़ित व्यक्ति को न्याय मिले, यह उद्देश्य था और इसी के चलते हिंदू वाहिनी का गठन भी उन्होंने किया।
हम्म। हम्म।
और आज इस उत्तर प्रदेश के इस Gorakhpur क्षेत्र में हर वार्ड में, हर मोहल्ले में, हर गली में हिंदू वाहिनी के कार्यकर्ता आपको सक्रिय और आम जनता के बीच में अपनी सक्रियता निभाते हुए दिख जाएंगे।
ठीक है। अच्छा, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि गोरख, Gorakhpur में हिंदू वाहिनी ज़्यादा स्ट्रांग है या फिर बीजेपी ज़्यादा स्ट्रांग है, क्या जवाब होगा आपका?
देखिए, हिंदू वाहिनी कोई राजनीतिक पार्टी नहीं है, स्ट्रांग कंपैरिजन की बात नहीं होती है।
हम्म। हम्म।
आप पूछेंगे आरएसएस ज़्यादा मजबूत है या भारतीय जनता पार्टी मजबूत है, ये कोई विषय नहीं है।
हम्म। हम्म।
भारतीय जनता पार्टी हमारी राजनीतिक पार्टी है, हम उसका सपोर्ट करते हैं और हिंदू वाहिनी के सभी कार्यकर्ता अन्य सभी विचार परिवार के कार्यकर्ताओं के साथ मिलके और एक राष्ट्रवादी सरकार बनाने के लिए संकल्पित है।
हम्म। हम्म।
और अपने पूज्य परम हमारे मुख्य संरक्षक हैं परम पूज्य yogi adityanath जी महाराज, उनके नेतृत्व में हम लोग काम करते हैं और हम लोग पूरी तरह से राष्ट्र के प्रति समर्पित हैं।
हम्म। ठीक है, लेकिन कहा यह भी जाता है कि yogi adityanath भाजपा से कभी-कभी टक्कर इसलिए ले लेते हैं क्योंकि हिंदू युवा वाहिनी बहुत स्ट्रांग है गोरख Gorakhpur के अंदर या फिर पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर है आपके, ये जनता के बीच में पकड़ बहुत अच्छी है।
देखिए ये देखिए नहीं, ऐसा जनता के बीच में पकड़ है।
हाँ।
जो भी राजनेता होगा, जो भी जनता के बीच में जो समय देगा, जनता के लिए सुनेगा, जनता की आवाज़ बनेगा, जनता उसे पसंद करती है।
हम्म।
हर लोग अपने अपने तरह से इसका विश्लेषण करते हैं, लेकिन यहाँ पे हम लोग भारतीय जनता पार्टी के साथ में मिलके काम करते हैं और हमारा राजनीतिक पार्टी भारतीय जनता पार्टी है और हिंदू वाहिनी एक सामाजिक सांस्कृतिक संगठन है।
हम्म। ठीक है। अच्छा भैया, अपना नाम बताइए आपके।
स्वामीनाथ खरवार।
ठीक है, क्या है Gorakhpur के अगर मैं मूड जानना चाहूँ तो?
सारा Gorakhpur महाराज जी के साथ है।
महाराज जी के साथ है।
जी।
क्या कारण है कि yogi adityanath यहाँ से कभी नहीं हारे? मतलब कहा जाए तो पांच बार से सांसद रहे, मुख्यमंत्री बन गए, बीच में जो अभी बाई इलेक्शन हुआ था उसमें भाजपा हार गई थी बस थोड़ा सा, वो भी गोरख yogi adityanath नहीं थे उस समय।
ऐसा मैम कि महाराज जी शुरू से ही लोगों की पीड़ा दुख दर्द में शामिल रहते हैं।
हम्म।
जब सांसद थे तो किसी की छोटी सी भी समस्या होती थी तो मंदिर जाता था तो महाराज जी बढ़ के उसकी समस्या का निराकरण करते थे।
हम्म।
इस नाते महाराज जी को कोई हरा नहीं पाया।
हम्म।
और अब भी महाराज जी जो सड़कें हैं, बिजली है, अठारह से बाईस घंटा बिजली आ रही है, इन सब समस्याओं को महाराज जी ने बहुत अच्छे से हैंडल किया है।
हम्म। हम्म।
सपा की सरकार में छः घंटा लाइट मिलती थी, आज बाईस घंटा से चौबीस घंटा लाइट मिल रही है, इसलिए महाराज जी पुनः सरकार बनाएंगे।
हम्म। सरकार बनाएंगे इस बार 2022 में। अच्छा, yogi adityanath सांसद से मुख्यमंत्री बने तो Gorakhpur की जनता कितना, उनको कितना विकास उन्होंने देखा है सांसद से मुख्यमंत्री बनने के दौरान?
बहुत ज़्यादा विकास देखा है।
जैसे क्या क्या विकास?
जैसे आप सड़कें देख लीजिए, हमारा रामगढ़ ताल देख लीजिए, वहाँ रात आठ बजे के बाद कोई जाने की हिम्मत नहीं करता था, आज रात रात भर मेला लगा रह रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
राजघाट देख लीजिए, राजघाट में कितना सुंदरीकरण हुआ है, ये सारे विकास के कार्य हुए हैं।
हम्म। अच्छा, ये आठ बजे के बाद कोई जाने की हिम्मत नहीं करता था, क्या था ऐसा?
ऐसा वहाँ गुंडागर्दी थी, जंगल जंगल थे और सब महाराज जी ने वहाँ चिड़ियाघर और सब बनवा दिया, पूरा विकसित कर दिया महाराज जी ने उसको।
गुंडागर्दी। हाँ। अच्छा, थोड़ा हाँ।
योगी जी हमारे Gorakhpur के मसीहा हैं।
हाँ। अच्छा।
उनके द्वारा जो Gorakhpur का डेवलपमेंट और विकास हुआ है, आज तक किसी पार्टी के समय नहीं हुआ है।
हम्म। हम्म।
जैसे भी एम्स जो आया, एक बहुत बड़ी उपलब्धि है हमारे फर्टिलाइज़र का बनना, एक शुगर मिल का पिपराइच का बनना, ये सब एक आम जनता की चीज़ है।
हम्म। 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 हम्म।
जो आम की जनता है उसको उसको सीधे लाभ मिला है, yogi adityanath ने दिया है।
हम्म। सीधे लाभ मिला yogi adityanath के। हम्म।
और दूसरी चीज़, जो भी समस्या है हमारे हमारे Gorakhpur की डेवलपमेंट का, आज तक जो नाला और सड़क बना है, किसी भी सरकार के समय ऐसा नहीं देखा गया।
हम्म। हम्म।
आज चारों तरफ चकाचक है, नाली सड़क हर चीज़ हर सुविधा प्राप्त हो रहा है।
हम्म। ठीक।
गरीबों को राशन पाँच किलो जो मिल रहा है। कोविड में जो प्रदेश स्तर की बात है, जो उन्होंने किया है, हमारे हम तो जानते शायद पूरे भारत में कोई प्रांत नहीं कर पाया है।
हम्म। हम्म। ठीक है। अच्छा, अगर मैं ये बात आपसे पूछूं, आजमगढ़ आपका Akhilesh जी का गढ़ हुआ है ना, Gorakhpur आपका yogi adityanath जी का गढ़ हुआ, ये दोनों के अगर मैं कंपैरिजन करूं, यूपी के रहने वाले आप हैं, जरा कंपैरिजन कर दीजिए ये दोनों।
हाँ? जी जी हाँ। जी जी एकदम एकदम हाँ जी जी। कंपैरिजन ये है, आज देश जो है जात बाद में जल रहा है।
हाँ। हम्म। हम्म।
ये लोग केवल जात की राजनीति करते हैं।
हम्म।
योगी जी जी जात की राजनीति नहीं करते हैं, सबका साथ सबका विकास का काम करते हैं।
हम्म।
योगी जी ने कभी भी जात का बात नहीं किया, चाहे मुस्लिम हो चाहे कोई भी वर्ग हो, सबको एक साथ लेकर चलने का काम किया है।
हम्म। हम्म।
आजमगढ़ में भी योगी जी आएंगे, ये कोई रोक नहीं पाएगा।
हम्म। हम्म। अच्छा, आजमगढ़ में सपा कहते हैं, Akhilesh जी कहते हैं कि ये तो हमारा गढ़ है, यहाँ से तो कभी कोई नहीं जीत सकता भाजपा वाला।
हाँ, गढ़ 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 किसके लिए है?
हाँ।
वही बताए ना, मोहम्मदन और जातवाद की राजनीति है वहाँ पर सक्रिय है, जिसकी वजह से Akhilesh कहते हैं कि हमारा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन वो समय आ गया है कि अब जनता योगी जी के साथ है।
योगी जी के साथ है। चलिए ठीक। ओवैसी ने कहा कि हम yogi adityanath को मुख्यमंत्री नहीं बनने देंगे।
हाँ। अच्छा।
ऐसा ही समाजवादी पार्टी के वो भी कहते हैं, सब कहते हैं, विपक्षी कहते हैं कि हम मुख्यमंत्री नहीं बनने देंगे, भाजपा को नहीं आने देंगे।
अच्छा, वो भी जी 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 सही बात है। वो, वो
लेकिन योगी जी ने चैलेंज एक्सेप्ट किया है आपको ओवैसी का, बाकी सबका नहीं किया।
हाँ, तो ओवैसी जी जीरो हैं।
हाँ।
ओवैसी जी केवल एक पार्टी से समझौता करके निषाद जी राजभर से कोई कुछ नहीं कर, बस जीरो है यहाँ।
हम्म। अच्छा, अट्ठारह परसेंट मुस्लिमों का वोट है।
ओवैसी को मोहम्मदन भी वोट नहीं देगा।
हाँ।
हम मोहम्मदन भी हम जानते हैं अठारह परसेंट है, नहीं जीरो परसेंट वोट पाएंगे मोहम्मदन का।
हाँ।
ओबीसी यहाँ उनका नहीं चलेगा यहाँ।
अच्छा।
हाँ, यहाँ नहीं कल कुछ कर पाएंगे।
अच्छा, इस चैलेंज पे अगर आप क्या कहिएगा, जैसे ओवैसी जी, हाँ योगी जी जीत जाए।
चैलेंज पे योगी जी जीत जाएंगे। हाँ, आगे जाएंगे।
अच्छा, क्या ऐसा मतलब मुख्य कारण है कि जिसकी वजह से 2022 में जहां सपा कह रही है, सपा akhilesh yadav कह रहे हैं कि वो साढ़े तीन सौ सीट लेके जाएंगे, लेकिन वहीं yogi adityanath जी कह रहे हैं कि पूर्ण बहुमत, मतलब समझ रहे हैं क्या कारण है yogi adityanath?
हाँ हाँ। हाँ, पूर्ण बहुमत मिलेगा, पूर्ण बहुमत। कारण यह है कि जो उनका वर्क रहा है और समाज के बीच में समाज के प्रिय नेता हैं और जो विकास किया है, जो जनता के बीच उन्होंने जो गरीबों के लिए किया है, बुजुर्गों के लिए किया है, विधवाओं के लिए किया, हर वर्ग के लिए जो उन्होंने सहायता दिया है, किया है, वो कोई सरकार की नहीं है।
हाँ। हम्म। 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 अच्छा।
Akhilesh भले बोल रहे हैं, वो वो जुमला है, जुमला है।
हाँ। Gorakhpur की जनता जो है वो Akhilesh के बारे में क्या सोचती है? विस्तार।
Akhilesh के बारे में हम कह रहे हैं भाई पाँच परसेंट भी हो, हो जाए हो जाए उनके साथ, नहीं उनके साथ और कोई नहीं है।
पाँच परसेंट लोग उनके साथ हो जाए, लेकिन वो तो बात करते हैं युवा के लिए रोजगार की बात करते हैं, वो बात करते हैं कि हम यूपी को जो है पूरा मॉडर्नाइज स्टेट में लेके जाएंगे, है ना, विकास करेंगे।
हाँ, मानते हैं पाँच परसेंट हो सकते हैं। हाँ जी, हाँ बोलते हैं। ये बताइए, प्रधान मुख्यमंत्री रहे हैं ना
हाँ। हाँ।
पिछले पाँच सालों में क्या
हाँ।
पाँच साल नहीं, वही बता रहे उनके उस, उस, उस काल में उन्होंने क्या दिखा, क्या किया?
हम्म।
बिजली के लिए हम लोग तीन तीन घंटा बैठे रहते थे छत पर, बिजली Gorakhpur में नहीं मिलता था।
हम्म। हम्म।
आज बिजली की हालत है, घर घर सबकी पानी बिजली जो बरसा कौन पहुंचा रहा है, वो क्यों नहीं कर पाए Gorakhpur में?
हम्म।
वो जनता समझ नहीं रही है, इतना मूर्ख नहीं जनता है, उनको नहीं देगी कुछ इस बार।
अच्छा, यादव वोट का क्या होगा भैया, अगर मैं यादव वोट पूछूं?
यादव वोट में अब बटेगा। हाँ, बुद्धिजीवी नहीं देगा, बुद्धिजीवी नहीं देगा,
बटेगा कि, किन कारणों पे, किन कारणों पे यादव वोट बटेगा?
बटेगा इसलिए कि जो बुजुर्ग है रोजगार की परख है, जो शिक्षा चलाए हैं वो रोजगार परख, और जो रोजगारी है दे रहे हैं, बेरोजगारी मिटा रहे हैं, उसके आधार पर युवा वर्ग देगा।
हाँ। हाँ। हम्म। अच्छा, आप बताइए, akhilesh yadav का वोट इन्होंने कहा कि मुस्लिम भी नहीं देगा, यादव भी नहीं देगा, पाँच परसेंट ही खाली वो सफल होंगे, आपको क्या लगता है?
बिल्कुल सही कहा उन्होंने, क्योंकि अब यादव भी शिक्षित हो रहे हैं और जातिवाद की राजनीति से ऊपर उठ रहे हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म।
और मुस्लिम में जो तीन तलाक आ गया महिलाओं के लिए, मुस्लिम के पुरुष अगर बीजेपी से कटते भी हैं तो महिलाएं नहीं कटेंगी।
हम्म।
जो दुर्दशा महिलाओं ने झेला है तीन तलाक को लेकर के, वो महिलाएं जो है कि बीजेपी के पक्ष में जाएंगी।
हम्म। हम्म। अच्छा, ये आपने अभी कहा कि मुस्लिम पुरुष जो है वो बीजेपी से कटते भी हैं, क्या कारण है होगा? अगर चाचा मैं आपसे पूछूं मुस्लिम पुरुष का, जैसे इन्होंने भी कहा ना अभी कि मुलिस-, मुस्लिम पुरुष ऐसा हो सकता।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा, एक उसमें देखिए एक, एक दो वर्ग है, शिया वर्ग सुन्नी वर्ग।
हम्म। हम्म।
क्यों शिया वर्ग नहीं सपोर्ट करता है मुलायम को, लालू को, इसे को, Akhilesh को क्यों नहीं सपोर्ट करता है?
हम्म।
जरा इस पर सोचिए।
हम्म।
एक वर्ग शिया वर्ग जो है वो वहीं पर है, वो एकदम जीरो परसेंट है Akhilesh के साथ, वो सीधे सपोर्ट करता है विकास का, और जो कार्य हो रहा है उसके ऊपर वो साथ है, प्रधानमंत्री के साथ है, योगी जी के साथ है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस तरह से उसी तरह से बट गया वोट, तो उसी तरह से बट गया है, फिफ्टी फिफ्टी हो गया है शिया सुन्नी के मामले से।
हाँ, सी आर सुन्नी वाला। ठीक है। अच्छा, ठीक। अच्छा, अगर मैं आपसे बोलूँ, आप तो महाराज जी के साथ रहे हैं, काम भी किया है उनके साथ, आप बताइए क्या कुछ किस्से वगैरह कुछ सुनाइए yogi adityanath की, जनता सुनना चाहेगी।
देखिए, जब पूज्य महाराज जी अपने जब सांसद हुआ करते थे यहाँ पे, तो अपने कार्यालय पे बैठते थे, तो उस समय हर तरह की समस्या लेके आम जनता, कोई भाई भाई में झगड़ा है या पिता पुत्र में झगड़ा है, हस्बैंड वाइफ में झगड़ा है, तो आप इस बात की आस्था का बात आप समझ सकते हैं कि हर ये सरकारी योजनाओं का मिलना न मिलना, उसकी समस्याओं को लेके तो लोग आते ही थे, यहाँ तक कि घर के घरेलू झगड़ों को भी लेके आते थे कि हमारा यहाँ पे इसका निराकरण होगा, हम लोगों को यहाँ से न्याय मिलेगा।
हाँ। हम्म। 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 तो योग, हाँ।
तो ये आप इस तरह की आस्था के स्थल पे आप यहाँ पे खड़ी हैं।
हम्म।
एक बार पूज्य महाराज जी बैठे थे और एक अच्छी लंबी चौड़ी भीड़ लगी हुई थी और समय कम था, उन्हें कहीं बाहर जाना था।
हम्म।
तो हम लोग ये पूछे कि पूज्य महाराज जी आप यहाँ इतने लोग आए हैं, इसमें समय भी कम है, सबसे मिलना भी है, सबसे बात भी करना है, तो इसमें प्राथमिकता आप कैसे डिसाइड करते हैं कि किससे मिला जाए, किससे मिला जाए?
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने कहा कि देखिए यहाँ पे आ, कोशिश ये रहती कि सबकी बात सुनी जाए, सबकी समस्या का निराकरण किया जाए, लेकिन कभी बहुत कम समय अगर रहता है इसके लिए तो मैं ये देखता हूँ कि कौन सा व्यक्ति चेहरे पे उसकी परेशानियाँ झलक रही हैं और किसी के साथ नहीं आया, अकेले आया है, क्योंकि किसी के साथ जो आया है वो बाद में भी कभी मिल लेगा, लेकिन अकेले आया तो मुझे कहाँ ढूंढता रहेगा, तो पहले मैं उसको बुला के उससे बात करता हूँ और उसकी समस्या का निराकरण करता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस तरह की संजीदगी, इस तरह का न्याय के प्रति समर्पित पूज्य महाराज जी यहाँ पे हम लोग के बीच में मुख्यमंत्री हैं।
हम्म। हम्म।
संघर्षों के साथ मुख्यमंत्री बने हैं, उनको गिफ्ट के रूप में मुख्यमंत्री नहीं बना मिला है।
हम्म।
ये संघर्ष आम जनता की समस्याओं को सुनते हुए, उसका निराकरण करते हुए और जनता के बीच में उठते हुए और कार्य करते हुए आगे बढ़े हैं।
ठीक है, आपने अभी कहा कि गिफ्ट के रूप में नहीं मिला है yogi adityanath को, जो कुर्सी है वो गिफ्ट के रूप में नहीं मिली है, ये किसके ऊपर इशारा था?
देखिए, ये किसी के ऊपर इशारा नहीं है, जो संघर्ष करता है उसी को लोग चाहते हैं।
हाँ। हाँ, Akhilesh yadav कहीं ना कहीं गिफ्ट के रूप में।
क्योंकि जैसे ये एकदम जैसे मैं कर रहा हूँ कि भारतीय जनता पार्टी एक सर्व समाज की पार्टी है, किसी परिवार की पार्टी नहीं है, किसी जात की पार्टी नहीं है।
हाँ।
गिफ्ट तो राहुल जी को मिला, गिफ्ट अपने पार्टी के हाईकमान को संभालने के लिए अध्यक्ष बन गए।
हम्म। हम्म।
उसी तरह से Akhilesh जी को पार्टी एक पारिवारिक पार्टी के रूप में, गिफ्ट के रूप में मिल गया।
हम्म।
तो इस तरह का गिफ्ट यहाँ भारतीय जनता पार्टी में पूज्य महाराज जी को नहीं मिला। इनके संघर्षों के कारण से इनको ये जिम्मेदारी दी गई है कि इतने बड़े बड़े उत्तर प्रदेश राज्य को संभालने का।
हम्म।
और उत्तर प्रदेश तो एक अपने आप में राष्ट्र के रूप में इसकी संख्या है, क्योंकि बहुत सारे देश उत्तर प्रदेश की जनसंख्या के बराबर हैं।
ठीक है, पहले Gorakhpur क्या था, समझना चाहूँ तो आपसे।
अगर हम अपने हिसाब से बताएं तो जहाँ पे आप खड़ी हैं इसे गड्ढे के नाम से लोग जाना जाता था भेड़ियागढ़।
हाँ। अच्छा।
आज आप आई होंगी तो आपको कहीं ऐसा नहीं लगा होगा, आपको खुद भी नहीं लगा होगा कि ये गड्ढे की ज़मीन आज से 20 साल 25 साल पहले इसको गड्ढा कहा जाता था।
हम्म। हम्म।
आप आई हैं तो आप अंदाज़ा लगा सकती हैं कि इस क्षेत्र का विकास गड्ढे के नाम से आज सर्वोपरि मतलब अपने विकास की स्थिति में आ गया है। इससे ज़्यादा अगर एक मोहल्ला इस तरह से विकसित हो सकता है तो आप मुख्य सड़क से भी बहुत सारे रास्तों से Gorakhpur आई होंगी, आपको अंदाज़ा लग ही गया होगा कि Gorakhpur का विकास कैसे हुआ है।
हम्म। हम्म। ठीक है, आपने कहा कि ये जो जगह है वो गड्ढा, गड्ढे के उसमें जाना जाता, गड्ढा बोला जाता था क्योंकि यहाँ पे गड्ढे बहुत थे, लेकिन yogi adityanath जब से आए, जब से यहाँ पे सारे गड्ढे मतलब सीमेंट से पूरा भर गए।
जी बिल्कुल, गड्ढा इसको कहा जाता है। बिल्कुल समतल सड़क हो गई है।
हाँ।
यहाँ हमारी हाइट से आठ नौ फीट नीचे ये जगह हुआ करती थी जहाँ पे जल जमाव की प्रक्रिया थी। ये मामला विधानसभा में भी जा चुका है और उस समय सपा की गवर्नमेंट ही थी, लेकिन कभी भी ध्यान नहीं दिया।
हम्म।
और आज लगभग आठ सालों में, सात सालों में लगभग इस Gorakhpur जहाँ पे आप खड़ी हैं ये बहुत समतल ज़मीन में आ चुका है। और कहीं भी बारिश के अलावा अगर घनघोर वर्षा हो तो आधा एक घंटा पानी तो नॉर्मली रूप से थोड़ा सा लग जाता है, लेकिन जो ये बाढ़ग्रस्त स्थिति थी आज वो ये नहीं है।
हम्म। हम्म। ठीक है, yogi adityanath का तो चलिए आपने एक काम ये गिनवा दिया, लेकिन उनकी जो सराहना होती है वो गुंडा राज खत्म करने के लिए भी होती है, तो उसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे? और कुछ ऐसा एग्जाम्पल जो Gorakhpur में घटित होता रहा हो, yogi adityanath ने आकर के उसको सफाया कर दिया हो।
देखिए, महाराज जी का तो ये गढ़ रहा है, तो यहाँ पे गुंडई या कोई भ्रष्टाचार की बहुत सारी चीज़ें तो पनप नहीं पाई, लेकिन Gorakhpur के अलावा बहुत सारी चीज़ें जहाँ माफिया गुंडे या जो अपना वर्चस्व दिखाते थे, निश्चित रूप पे उस पर अंकुश लगा है।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
माफियाओं के ऊपर एक भय हुआ है, वो अपने आप को भूमिगत कर लिए हैं कि उत्तर प्रदेश में एक ऐसा शासन चल रहा है जिसमें भ्रष्टाचार गुंडई नाम की कोई जगह नहीं है और वो अपने आप में अंकुशित हैं।
हम्म।
और आगे
हम्म। अच्छा, yogi adityanath में ऐसा क्या करिश्मा है कि जो दूसरी सरकारें नहीं कर पाती हैं वो yogi adityanath बड़ा ही इजीली कर लेते हैं, फिर चाहे गुंडे को अ, जेल में डालने की बात हो, चाहे गुंडों का इनकाउंटर करने की बात हो, चाहे किसी भी तरीके की बात हो।
देखिए, महाराज जी को एक व्यक्ति कहना मेरे लिए कठिन शब्द होगा।
हम्म।
वो अपने आप में एक व्यक्तित्व हैं और साक्षात उनको गोरखनाथ जी का आशीर्वाद है।
हम्म। हम्म।
कुछ महापुरुष ऐसे होते हैं कि वो देश के लिए आते हैं, देश के लिए अपना कर्तव्य करते हैं।
जी।
कुछ ऐसी दैवी शक्ति उनके अंदर है कि जो इस देश को लेकर के वो चिंतित हैं और तमाम भ्रष्टाचार पे अंकुश लगाने का वो काम करते हैं।
हम्म। हम्म।
बाकी और कहना, व्यक्तित्व कहना कि उनको एक साधारण व्यक्ति कहना मेरे लिए आसान नहीं है।
मतलब साधारण व्यक्ति भी आप उनको नहीं मानते हैं, आप उनको मानते हैं कि वो एक दिव्य पुरुष। क्या है Gorakhpur की स्थिति अगर मैं आपसे पूछूं तो?
Gorakhpur की स्थिति बहुत अच्छी है और पिछले करीब बाईस तेईस साल में जब महाराज जी यहाँ पहली बार सांसद बन के आए, उस समय की स्थिति से आज की स्थिति बहुत बदली हुई है और ख़ास करके सांसद जब रहे उसके बाद मुख्यमंत्री बने हैं तो यहाँ की स्थिति काफ़ी बदली।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
हर क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, रोज़गार के क्षेत्र में, भयमुक्त वातावरण में Gorakhpur के लोग रहते हैं और आज प्रदेश की स्थिति भी वही है।
हम्म। हम्म।
और प्रदेश की ही नहीं, हम प्रदेश के बाहर जब जाते हैं तो हम लोगों को गर्व महसूस होता है कि लोग कहते हैं कि आप Gorakhpur से आए हैं, yogi adityanath के क्षेत्र से आए हैं। वो चाहते हैं कि हमारे प्रदेश में भी yogi adityanath जैसे मुख्यमंत्री हों, जो भयमुक्त वातावरण में उनकी जनता रहे, हर तरह की स्वास्थ्य सुविधाएं, सड़क की सुविधाएं, जो भी सुविधाएं मूलभूत जो चाहिए जनता को सब मुहैया कराते हैं।
हम्म।
वो परिवार के अभिभावक की तरह वो हर जनता को देखते हैं।
अच्छा ठीक, सपा का यहाँ पे क्या हाल है? अगर सपा का मैं उत्तर प्रदेश में, क्योंकि Gorakhpur में तो मुझे कहीं ना कहीं समझ में आ रहा है कि सपा तो नहीं आने वाली है, ठीक, लेकिन अगर मैं पूरे उत्तर प्रदेश की बात करूँ तो?
नहीं सब जी जी नहीं, सपा तो आएगी ही नहीं बिल्कुल। और ख़ास करके जो पिछले चार साल में महाराज जी ने जो काम किया है हर क्षेत्र में, उसको देखते हुए तो उन लोगों का कहीं नामो निशान भी दिखाई नहीं देगा अगले चुनाव में।
हम्म। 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 हम्म।
हम लोग देख रहे हैं हर हर तरह के क्षेत्र, हम लोग पिछले चार पांच चुनाव से सक्रिय रहे हैं और जब हम लोग जाते हैं जनता के पास वोट की मांग करने, जब मिलने जाते हैं जनता के पास, तो अब जनता ये कहती है कि अब ज़रूरत क्या है आप लोगों को आने की हमारे पास, आप लोगों ने तो इतना करके दिखा दिया है हर क्षेत्र में कि अब आप लोगों को हम लोगों के पास आने की ज़रूरत ही नहीं, हम लोगों को भी दिख रहा है।
हम्म। हम्म। अच्छा, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि Akhilesh और अरविंद केजरीवाल की जोड़ी कैसी लगेगी आपको?
अब क्या कहा जाए, आप तो बस मजाक वाली बात कर रहे हैं। Akhilesh और अरविंद केजरीवाल जो है बस कार्टून होके रह गए हैं। हम लोग को देख के हम लोग को हंसी आती है कि उन लोगों की स्थिति जो है दिल्ली में जो भी अपने बात कह के फ्री का लॉलीपॉप दे करके उन्होंने जो चुनाव जीत लिया, उसके बाद वहाँ की जनता के जो हालात है वो तो देखने लायक है कि क्या स्थिति हुई है इस बार कोरोना काल में।
हाँ। हम्म। हम्म।
ऑक्सीजन के लिए कितना हो हल्ला किए हैं वो, राशन के लिए कितना वो किए हैं, बिजली पानी की व्यवस्था कितनी खराब चली है वहाँ पर।
हम्म। हम्म।
अब जनता उनको वोट दे करके पछता रही है कि हम लोग किस मूर्ख के चक्कर में पड़ गए।
अच्छा, यो, अ, अरविंद केजरीवाल और Akhilesh yadav और एक तरफ yogi adityanath, क्या लगता है ये जोड़ी दोनों मिलकर योगी को हरा देंगे क्या?
नहीं, कोई कंपैरिजन ही नहीं है दोनों में, कोई तुलनात्मक लोगों का कुछ किया ही नहीं जा सकता है, कहीं दूर दूर तक दिखाई नहीं देते हैं लोग।
हाँ।